शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कर दो खना जो खना न भूलें और बेल खना न भीडियोज को खिसी और खनांत। झाल झाल पल्ले पल्ले ओयारा पल्ले पल्ले झाल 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 ऑब बन्ले पIE टेन बार अब लोग आघच चर्ड़हन बिटेनिया टायकर बिस्क्र दीजे राजिन भाई Caterina बिस्क्र मंदिर दाना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बूंच अठी पुर्षटूर वैतना अटी। बूरुण प्रेटानी आटी अटी अटय। झाले बूरुण अटी इपिटेत ग्याटूर्य। वाय थाइध यू गुड अटी, आज का लेशन क्या है? आज का लेशन है? हाँ, अपनी टीचर्स की इज़त करना और अपनी मम्मी डाइडी की खुब सेवा करना और उनसे ढ़्र सारा प्यार करना, ओके? थाइध यू अटी वेलकम अब बाइ, आप नगजीन भाइ बुद्म मुद्म इस रेटनिया यह सब क्या हो रहा है मिसेज बिटानिया इंडियंस ने जो हमारे टाउन में बड़ा हॉस्पिटल बनाया था उसी कहीं सिल्वर जुबली फंक्शन है और इस फंक्शन में बे तमाव डॉक्टर्स इंजिनियर्स आर्केटेक्स कॉंट्रेक्टर्स आ रहे हैं जोने आज से पच्ची साल पहले इस हॉस्पिटल को बड़ी मैने से बनाया था मेरम और इस फंक्शन में आपको इन्वाइट करने के लिए हमारे सेगेटरी आपके घर मिस्स प्रिटैनिया कुछ परेशान लग रहे हैं अभी हल्वा खिलाके इनकी टेंशन दूर करता हूं यह मरिया मारिया मैंडम कमिंग मारिया क्या हूं मरिया वह कप से चला रही हूं माडम हॉस्पिटल का फंक्शन के लिए कुछ लोग आपको इन्वाइट करने क्वा आ था अफ यह सब छोड़ो ए बता हिंदुस्तान से कई फोन तो ने आए था फोन नहीं आ है तीन चिथि आ है हम इं दियर आशा, उनने साल हो गए, अपनी आँखों में बसी, तुम्हारी वो प्यारी प्यारी सुरत सिर्फ अपने ख्यालों में देखता रहा, अब मैं बहुत जल्द मौरी शेजारा, विश्वास नहीं होता, इतने साल अपनी बेटी जीया को देखे बिना, कैसे गुजार दिय मैंने, तुम्हारा सुनिर मलेक आशा डार्लिंग, मैं बेताब हूँ, तुम्हें और अपनी बीटी जीया को देखने के लिए, बड़ा सुन्दर नाम है जीया, मेरी मौरीशिन बीटी, डार्लिंग, मैं आ रहा हूँ, तुम्हारा अमर खन्दा ओ गाड क्या हुआ मैड़म? खतम, सब कुछ खतम हो गया, मेरा नाम, इज़ा, शोहरत, पोजिशन, समझ लो, सब कुछ मिट्टे में मिल गया मरीशा अरे असा कौन सा दूफान आ गया? कल तक कोई कुछ ने जानता था, मगर आज, आज हर कोई सब कुछ जान जाएगा कल तक जो राज-राज था, किसी को शक भी नहीं था, यहां था कि तुम्हें भी नहीं मरीशा मगर आप, अब सब जान जाएगे, सब कुछ जान जाएगे, क्योंकि, क्योंकि वो तेनो, वो तेनो हिंदुस्तान से आ रहे सबल चलो भाई, यहां कि जमीन बड़ी चिकनी है, एक बर जो आएउ फिचलता है ना तो फिचलता ही रहता है क्या मतलब? मतलब ये मतलब ये के एग बर मैंभी यहां फिचलता, तर्द अबीटक हो रहा है अगर पराय मुल्क में समान खोग आगजा मैं वहां। आज से पहले आपकी चेरे भर इतनी खुशी कभी नहीं देखी सबने डॉलेंग उसे देखने की खुशी में दिवाना हो रहा हूं किसे बर्सों पहले यहां कर जो कारणामा किया था ना उसे कारणामा अरे यहां अगर जो हॉस्पिनल बनाया था है चलो चलो मैंडम हम इतना साल से आपको अपना बेटी के जैसा केर किया हम को भी कुछ नहीं बोल से कुछ बोलो बोलने से अपना मन का बोज्ज हलका हो जाता और यह राइट हो मरिया अब तो तुम्हें बताने ही पड़ेगा मैं नहीं भी बताऊंगी ना तब यह तुम्हें मालूम तो बढ़ी जाएगा उननीस सार पहले की बात है मरिया मेरे पापा अचानक बीमार हो गए ठीक हो जाएंगे पापा आप विल्कुल ठीक हो जाएंगे मिसाइशा जी डॉक साब जरा यहाँ आए यह जी मिसाइशा आपके पापा की सब रिपोर्ट्स आ गई हैं अच्छा सब ठीक तो है ना उन्हें कैंसर है यह दवाईयां अर्जंट हैं काफी महेंगी हैं जाए जल्दी लेकर आईए जी कर दो कर दो कर दो कर दो कर देख लिया दुनिया वालों को अपने रिष्टारों और द्योस्तों को बुरी वक्त में कोई भी काम ने आता बैटी बैटी क्या सोच रही हो बिना दबायों की तडब तडब कर मर जाने देगी क्या अपने पापा को है मैं अपने पापा को मनने नहीं दूँगी लेकिन तु उन्हें कैसे बचा सकती है उनकी इलाज के लिए हजारों रुपे चाहिए कैंसल की बिमारी है उन्हें कैंसल की कहां से लाएगी इतनी सारे रुपे और मेहंगी मेहंगी दबाईया डॉक्टर्स की फीज और हॉस्पि मेरी बदनसीबी मेरी जरूरत मुझे एक प्यर बार में लेगी और वहां मेरी मुलाकात अमर खना से हुई जो कुछ लम्हें मेरे साथ गुजार कर उसी रात अपने वतन हिंदुस्तान रोट गया मिसाशा ये दवाईया और लाए जल्दी फिर से मैं फिर उसी बियरबार में गई और इस बार मेरी मुलाकात कुमार सिनहा से हुए वो भी एक रात गुजार कर दूसरी दिन इंडिया वापस चला गया उनकी हालत बहुत खराब होती जा रही है ये इंजेक्शन जल्दी लेकर आई है फिर से पापा की तबित बिगड़ती जा रही थी इसलिए मुझे फिर उसी बियरबार में जाना पड़ा है और इस बार मेरी मुलाकात सुनील मल्लिक से हुई और वो भी थोड़ा वक्त गुजार कर वापस हिंदुस्तान चला गया और मेरी बदनसीबी तो देखो मरिया अपना सब कुछ लुठाने के बाद भी मैं अपने बापा को नहीं बचा सकी और उस दिन तो उस दिन तो मेरे पैरों तले से जमेन ही निकल गई जब डॉक्टर ने मुझे बताय कि मैं मैं मा बनने वाली हूं ओ माई गॉड मेरी आंकों के सामने अंधेरा चा गया मेरी समयज में ने आए कि मैं क्या करूं कहां जाओं और उन्हीं दिनों एक महा नौरत हमारी लाखे में आई मिस्स चौदरी मेरी प्यारी बहनों हम और तों को संसार में ऐसा काम करना चाहिए इसके लिए हमें बनना पड़ेगा एक अच्छी पेटी अच्छी बेहन अच्छी पत्नी और एक अच्छी मां और इन सब तमाम अच्छाइयों के लेे हमें जरुरत है अच्छे चरीत्र के आरत का चरीत्र सफ़ेज चादर होता है और अगर उस पर दाग लग जाए तो वो कभी नहीं होता है हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमारे चरीत्र पर दाग नहीं लगे तभी और एक महान हस्ती बन सकती है कि कुछ कहना चाहती हो जी हाँ आज आपके औरतों के बारे में विचार सुनकर मुझे अपने आपसे नफरत होगी अरे अरे ऐसा क्या हुआ बीटी मुझे ज़रा जल्दी है आओ मेरे साथ हाँ गाली में बात करने हैं कि देखो आशा तुम्हारी किसमत ने तुम्हारे चरीतर पर जो दाग लगा दिया है वो तो धुल नहीं सकता बगार बाप के अउलाग को जनम दोगी तो समाज क्या कहेगा दुनिया वाले तुम्हें जीने नहीं देंगे इसलिए तुम्हें इस इलाके को छोड़कर किसी और इलाके में चली जाओ यहां तुम्हारे बारे में कोई नहीं जानता हूं वहां जाकर अपना जीवन समा सेवा में लगा दो और अपने होने वाले बच्चे के लिए एक अच्छी मा बनो अपक्रेट मदर उनकी इस बात ने मेरे दिल में जगा बना ली और मैंने अपने आप से एक वादा कर लिया कि और कुछ ने तो मैं एक अच्छी मदर ज़रूर बनोगी और इसी इरादे से मैंने वह उलाका छोड़ दिया और इस इलाके में आ गए यहां आने के बाद मैं बहुत तन्हा और अकिलापन मैसूस करने लगी और अपने दिल का बोज हलका करने के लिए मैंने धड़कते दिल से एक दिन सुनील को बंबे टेलेफोन किया और जैसे मैं करते हैं और आज तक वह चक भेज रहे हैं मतलब उनिस साल से हर महिना वो लोग आपको चेक भेजता रहा है येस मरिया, उननीस साल से वो तीनों मुझे रगाता ज़क भेशते रहें तीनों? येस, पांच से रुपे हर मेने से शुरू हुए फिर दस, पंद्रा, बीस एजार तक पहुंच गए पर इन तीनों में से जिया बेबी कबाब कौन है? मरिया, क्यों मेरे जखमों पर नमक चड़क रही हो तुम? मेरी जिन्दगी में दस दिन के अंदर अंदर तीम मर्द आये और चले गए तुम भी तो एक आरत हो ना, तुम ही मुझे बताओ मैं कैसे बता सकती हूँ कि उन तीनों में से जिया कबाब कौन है? यह कबाब कौन है, तुम को भी नहीं मालूम अफकोस मालूम, मालूम? कौन? उन तीनों में से कोई एक, मगर वो एक कौन है? यह मुझे भी नहीं मालूम अरे कमाल है तुमको भी नहीं मालूम अरे जॉनी बाइ तुम तुमने सब कुछ सुन लिया हां तो क्या तुमने सच मुझ सब कुछ सुन लिया हां मिस्स बिटेनिया आपकी जिंदगी की कहानी सुनकर मैं इतनी टेंशन में आ गया कि जो हल्वा आपको खिलाने के लिए लाया था टेंशन में आके खुद भी खा गया देखो जॉनी बाई यह राज किसी से मत के ना प्लीज ने तुम्हें कहीं के ने रहोंगी दोंट वरी मिस्स बिटेनिया जैसे दिल में धलकन शुपी रहती है वैसे ही आज के बाद यह राज हमेशा मेरे दिल में छिपा रहेगा मगर यह मिस्टर बिटेनिया कौन है जब मैं जयाँका नाम स्कूल में लिखवाने गई तो प्रिंसिपल ने मुझसे जयाँके बाप को नाम पूचा में परेशान हो गई कि अब मैं जयाँके बाप को नाम क्या बता हों सामने बिटेनीयिक बिस्केट का पाकेट पढ़ा हुआ था मैंने कह दिया कि मेरी बेटी के बाप का नाम है Mr. Brittany दूसरा कोई नाम नहीं मिला, बिस्कित का नाम रख लिया हरे तो और क्या करती, वहाँ बिस्कित के पास एक थम्स अप की बोटल भी पड़ी थी तो क्या मैं अपना नाम Mrs. Thumbs Up रख लिती किस्मित ने मेरी साथ खेल खेला, मैं दुनिया के साथ खेल गई नया नाम, नई जिन्दगी और आपने एक नई दुनिया बसा ली और अब अब मैं इन तीनों के साथ बिलकुल ने मिलना चाहती क्यूंकि इन तीनों की वज़े से मेरा बना-बना सब कुछ बिगड़ सकता है अगर ये सब जीया को पता चल गया तो क्या होगा तो भोचाल आ जाएगा धर्ती फट जाएगी आसमान गिर पड़ेगा एक दूनी दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ अरे आठ दूनी सोला ओट दूनी दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ अरे आठ दूनी सोला छे माहिने की देर फिर तू शोला बरस की हो जाएगी Oh, you mean sweet sixteen ? छे माहिने की देर फिर तू सोला बरस की हो जाएगी सोला बरस की होते ही तू सबके होश उडआएगी Oh, really ? एक दूनी दो, दो दोनी चार, चार दोनी आट औरे आठ दोनी सोला एक दुनी दो, दो दुनी चार, चार दुनी आठ अरे आठ दुनी सोला सोला बरस के पाथ ये लड़की बन के पतंगोडे चाएगी पीछे पीछे दोडे कातु हाथ न तेरे आएगी एक दुनी दो, दो दुनी चार, चार दुनी आठ अरे आठ दुनी सोला इतनी दो, दो दुनी चार, चार दुनी आट पर आट दुनी सुना जुर्पली होगी, बड़ी बड़ी, रंगत होगी, खिली खिली, चर्चिये होगी, गली गली बाहों में आने दो, अब रोको न रोको न मुझे इतनी दो, दो दुनी चार, चार दुनी आट पर आट दुनी सुला सुला बरस के बाद ये लड़की बनके पतंग उड़ जाएगी, सुला बरस के बाद ये लड़की बनके पतंग उड़ जाएगी, पीछे पीछे दोड़ेगा तुन हाथ न तेरे आएगी पपी ले लूँ अभी नहीं लब से खेलूँ अभी नहीं थोड़ा छेडूँ नहीं नहीं तेरी ऐसी बदुमें दिवाने मैं नाने वालूँ मर्जी है क्या किसे बटा चलती है क्या तोहां भला यो ना तड़ पा चिना चला कैसा है दिवाना मेरा माने ना माने ना माने ಈ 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 दो दूने चार चार दूनी आठ और आठ दूने सोला एक दूनी दू, दूने, चार दूनी आठ, आर- आठ दूनी सोला, ना, सुटल यहुत ही ॐ जान अचा राज आ हम आ चार, राज कई आ तुम सच मुझ बच वो हो कि मैं शे महीने बाद सोला सल के ऑजाओंगी आपकोस, यूर बेबी नो, for a kind information, मतलब आपकी सूचना के लिए मैं अठारा साल, दो महीने और सत्रा दिन की हूँ क्या तुम अठारा की हो गई? तब तो लाइन क्लियर है यार मतलब? चलो मेरे घर ममी से मिलने चाय पर ओ, चाय पर? येस चलो अगर मेरी शादी उससे ना हुई तो मैं मर जाओंगी मेरे सामने वो दूसरी लड़की को प्यार करता है मैं जहर खालूंगी नई नई बेटी, मैं हूँ न अरे निसा बेबी, जहर खाने का कौनो जरूरत नहीं है अरे उसको प्यार करने दो, महबत करने दो किसी और से लेकिन ब्याह तुमसे ही होगा और करवाएगा आपका ये दास इंटरनेशनल मेरीज एजेंट, सुन्दर दास जो आलवेज शीख बोलता है और नानवेज नहीं खाता है अगर तुम मेरी बेटी की शादी राज के साथ करवा दोगे तो मैं तुम्हें माला माल कर दूँगा अरे सेड़ जी आप कहे को जिंदा करते हैं अरे हम बड़े-बड़े फिल्म स्टार का इंडिया जा के ब्याह करवा हैं और यहां मौरेसस में बड़े-बड़े मिनिस्टर का ब्याह करवा हैं अमेरिका लेंडन में भी ब्याह करवा हैं अरे सुन्दादाज आलवेज शीख बोलता है और नानवेज निखाता है लेकिन यह राज है किसकी आउलद अरे हमसे का पूछते हैं हमको का मालूम उनसे पूछे ना बेटी यह राज किसका बेटा है वो मिस्स चौधरी का ग्रांसन है ओ मिस्स चौधरी और अब फिर तो और भी जी हो गया है जोकि राज के बाप का ब्याह मिस्स चौधरी की बेटी से हम ही करवाए थे और दो घंटे के बाद तलाग भी करवा दिये थे दो घंटे के बाद? ने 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 हमना मतलब है दो साल के बाद अरे सेर जी ये अमीरों को ब्याह की भी बहुत जल्दी होती है और तलाग की भी बहुत जल्दी होती है एक काम करते हैं मिसेश चोधरी के घर चलते हैं और चट मंगनी पट ब्याह करते हैं देखो मामा कौन आया है जिया मेरी कॉलेज फ्रेंड नमस्ति पढ़ाई में नमबर वन खेल खूद में नमबर वन और म्यूजिक और डान्स पे तो इसका जवाब भी नहीं क्या तुम कॉलेज में नाचने गाने जाते हो ओ मामा नृत्य और संगीत तो एक कला है क्यों नानी कहां रहती हो तुम जी मैं कात्रबोन में रहती हूं हम तो क्यात्रबोन के तमाम लोगों को जानते हैं कि इसकी की बैटी हो कुमद क्या नम है तुमारे ड्याद का ची मेरे पापा का नाम मिस्टर प्ररणाम मिसर्स चोधरी को सुंदर दास का प्ररणाम नमस्कार भाबी जी कैसी है आप से भेड करने के लिए सेठ धन्राज जी अपनी बेडी के साथ पधार है इनका दम सैंसा कीजैरे है नमस्स निशेंगे't giving और अटwestर भेटा हो तो एसा और दिखने में भीरा और मन का भी यानि कि प्रापटी का दलाल, नौकरी का दलाल, सब्जी मंडी में गेहू, चावल, आटा, डाल का दलाल, फुरूट का दलाल और यहां तक की शादियों का भी दलाल वह रियली? So you're king of दलाल's. Come on, जिया, let's go. राज! अब चिंता मत कीजिए, हम देखता हूँ. राज घर का ऐसा चराग है, जो पूरे परिवार को रौसन कर देगा, लेकिन ये रौसन चराग के साथ, बुझा हुआ दिया किसका है? वह समझ गया, ऐसी वैसी कोई लड़की होगी, दौरत की चमक देके चिपक जाती है, लेकिन भाबी जी ऐसी लड़कियों से चकरना रहेगा, ये मा बेटों के बीच में दलार पैता कर देती हैं. सुन्दरदास ठीक कहता है. सुन्दरदास आद्वेज ठीक कहता है, और नाद्वेज निखाता है. देखे हैं, हम आपका घर का चराक के लिए ये जगमागाता दिया लेकर आया हूँ. दुनिया इसको राज के साथ देखेगी ना, तो चांद और सुरज का जोड़ी कहेगी. सुन्दरदास ठीक है, ठीक है. रिष्टों के मामले में जल्दवाजी अच्छी नहीं, हमें राज की मर्जी चालना है ज़रूरी है. आइडिया! क्या? टेर्राफिक आइडिया! सब मुश्किलों से छुटका रहा हूँ. कुछ दिनों के लिए मैं और जिया इस शहर से बहुत दूर चले जाएंगे. और जब तक ये तीनों हिंदुस्तान वापस नहीं लोट जाते, तब तक मैं और जिया भी वापस नहीं आएंगे. लेकिन वो लोग इदे ना गया तो? तो कहे दे ना कि मुझे उनकी कोई चुट्यूटी नहीं मिली और ये भी कहे ना कि मैं आओ जिया, हाँ, टोक्यो चले गए हैं और तुम्हें नहीं पता कि हम लोग कम लोटेंगे. हाँ, हाँ, तो के मैडम. And you know something? कल तक में एक छोटी सी मजबूर लड़की थी, मगर आज, आज मैं लड़की नहीं, ओरत हूँ, एक इजदार और जिम्मेदार मदर हूँ, मिस्स ब्रिचानिया हूँ, जिसे सारा शहर सलाम करता है, मेरी इजद करता है, और मैं अपनी इजद को मिट्टी में मिलने नहीं द मामा, देज में बीबी, कहीं जा रहे हैं, मैं नहीं, हम, चलो, जल्दी से गाड़ी में बैट जा, हमें इस वाक शीलाइंटी के पास जाना है, उनकी तवी अचाना खराब होगी, चलो, नहीं, मामा, मैं नहीं आ रहे, क्यो, मामा, हॉस्पिली बनाने वाले सारे इंडियम् जिने बचाते हुए, मेरे पापा ने पनी जान दे रहे थी, ये भी एक बज़ा है, जो मैं यहां से जाना चाती हूँ, लेकिन क्यों, मामा, क्योंकि उनने देखकर, मुझे तुमारे पापा की याद आएगी, उनकी कुर्बान ही याद आएगी, इन इंडियम्स को बचाते अंदर, मामा, तो क्या आप, आप नहीं जाएंगी, जहां मेरे बेटी, वहाँ उसकी ममा, थैंकियो मामा, चला, ये रोहित, कहां जा रहा है, बीवी को पड़ागर ब्यूटी पार्लर बेजा है, आने में दो तिन गंटे लगेंगे, तब तक अपनी गल्फिंड को मिलके आ गुर आप्टिनोन ब्यूटी पालर, ब्यूटी पालर, येस सर, देखे मुझे घल चार बजे, मिसिस सुनिल मली के लिए अपाइट्मेट्मेट्ट चीह, हलो सर, चार बजे, जी, मैंधिक्वूर, पेडिक्वूर, फेस मसाज, हेड मसाज, बोडी मसाज, एसेट्र, एसेट यहीं मोरिशेट में अपनी गल्फिर्ट से मिला था तब क्या चकको लगती थी एकदम ताजा कली पता नहीं अब कैसी लगती होगी आरे गर्फरेंड हमेशा भीवी से अच्छी ही लगती है जए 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 परसंट राइट येली? येस तपाजी लेट कि भूवववें रे वाव तुम अभी ब्यूटिफल हो तुम अभी लवबल हो तुम अभी ब्यूटिफल हो तुम अभी लवबल हो तुम अभी ब्यूटिफल हो तुम अभी लवबल हो दुनिया की हसीनों में अभी हो तुम बन्टू खें अभी ब्यूटिफल हो अभी ब्यूटिफल हो वाण य lett खें आजयं थे लूटिफल केत ब्यूं दिल मेरा उँमली यहाँ चूमलू आ यहाँ जाने जा होटों की लाली चुराने तो दे ब देखती ही तुझे क्या नशाद जागया क्या मुझे हो गया मस्ति सी छाने लगी है सानम तुम अभी लफ सिंबल हो? तुम अभी लफबल हो? दुनिये की हैं नो मेंद अभी हो तुम LIVE हैपी डीज़ हैर अगेन आपी डीज़ हैर अगेन हैपी डीज़ हैर अगेन आफ आफ अओ आफ आग से भी गरम शवनमी ये बतन जो तुझे टच किया शोला सा दिल में भड़कने लगा तु बुझा ये चलन कह रही गरमिया पासरे किसले सीरे से आके लगा ले मुझे तुम अभी स्विच सेंपल हो तुम अभी लवेबल हो दुनिया की हसीनों में अभी हो तुम वन टू टैन अज़ गे शुम है आके लेके सीरे सेंपाइफ्स कर दो कि अवड़ दो. बिजलियां गिर पड़े देख लो तुम जिदर क्या नजर क्या कमर वाहों में जानम तु आजा आजा आपने चुका हाँ आपका शुक्रिया आपके प्यार का ये तुम सर है मेरी चान जाए तुम अभी शोक गजल हो तुम अभी लवेबल हो दुनिया की हसीनों में अभी हो तुम वन टू टेन है ज़ाए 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 ज एलो कौन हलो अचा डारलिंग मैं मैं बोल रहा हूँ तुम्हारा अमर डारलिंग मैं जानती थी तुम ही हो कैसी हो मैं ठीक हूँ हमारी बीती जीए कैसी है वो उपर अपनी कमरे में सो रही है मैं मैं कला रहा हूँ चार बजे चार बजे मगल अचा डारलिंग अब तुमको देखे मिला जी नहीं पाऊंगा कला रहा हूँ चार बजे एक्जाक्ली ओकी बाई बाई अरे बंद कर दिया कौन था यह आमर आमर जुल्फों वाला ममी का है अपना अंटी के कमरे में गई है कौन होगा हेलो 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 मैं बोल रहा हूँ तुम्हार दीवाना कुमार ओ कुमार मैं कल चार बजे तुम्हें मिल रहा रहा हूँ चार बजे चल ममी को फोन करते हैं कौन बोल रहा है अबे बेश्कूप मैं तेरा बाब बोल रहा हूँ पोड़ लग पठा नहीं मेरा बाप तो बातरूम में है तू कहां से बोल रहा है अब एभाप एफ निभाप की आवाज निकालता है इडियेट आजकाल के बच्चे भगवान किस प्याने निम थे भानिग गषा आध निख है हलो अच्बर जर्लिब कर. मैं कल चार बजी तुम से मिलने आ रहा हूं हाँ डो अंडे का आमलेट एक पपाया एक गलाज गरम ढूद' ठैंक यूँ मेडम उसे कल दो अंडे का आमलेट एक गलाज गरम ढूद और एक पपाया चाहिए कल चार बज़ेग goofy कि नाइट भूट नाइट ब्यूटी पालर होकर आओगी तो परी लगोगी परी चोड़ो अब परी बनके किसे रिजाना है मुझे अफकोस मुझे जाने दो तुम्हें तो रिजा रिजा के ठक गई हूं मैं तुमसे कुछ नहीं होने वाला एक अलाद भी नहीं दे सके मुझे हम आप नहीं बन सकें तो दोश मेरा है तो क्या मुझ में खामी है अफकोस डॉक्टर की रिपोर्ट की मुताबिक तुम ही में खामी है तुम बाप नहीं बन सकते अरे छोड़ो डॉक्टर की बातों को एक दिन ऐसा सप्राइज दूगा कि चकर खा के गिर जाओगी क्यों दस में जस्बाद चागेंगे महबत रंग लाएगी और हो सकता है मौरिशी इसमें हम दोनों की बीच कुछ हो जाए और तुम मा बन जाओ और युद्टी पारलर जायंगे विटी पारलर जाकर दो बच्चों की मा हूं है यहीं तो मुश्किल है और तो मां बंजाती है तो अपनी ब्यूटी को बोल जाती है वह पत्री काम और मां ज्यादाबन जाती है मुझे इंडिया में तो कभी ब्यूटी पर्लर जाने को नहीं कहें तुमने यहां क्या खास बात है डार्लिंग यहां का मौसम ज्यादा ही रोमांटिक है ना क्या मतलब मतलब मैं चाहता हूं कि तुम खूब सल्सवर कर आओ ताकि मौरिश्यस में आज फिर हानीमून मना सकें मैंने तुम्हारे लिए चार बज़े का अपॉट्मेंट ले लिया है चलो चार बजने वाले चलो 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 ओके जाती हूं बाबा सपना मौरिश्यस के हवा में सांस लेते हुए ऐसे लग जैसे एक नई जिन्दगी मिल गई हो सैकार यहां की हवाओं में आप कुछ जादा ही बदले बदले नजर आ रहे हैं अरे हां डार्लिंग मैं चाहता हूं कि तुम भी बदल जाओ जानेवन आज शाम की पाडि तुम ही सबसे खुबसूरत लगाओ मयडर्लिंग चार बजने वाले हैं अगर वो तीनों एक साथ आगे तो मेरा क्या होगा मेरा क्या होगा मैंने ब्यूटी पालो में चार बज़े का पॉइंट में लिया है आपके लिए मेरी लिए चार बज़े मारिया मामा आज हॉस्पिल का डिनर फांक्शन है आप भी तो इंडियन पिले चीलिये तुम चलो में बी इन तेनं में से कोई बी आया। तुम संभाल रहूगे न? मश्को की ला और न जुव कि चाहए यह डूमस्क हो तूजआ देल्टी देल्हकंसафशा स्वा स्वाट। कमफ़टेबल माडम हुआ हुआ है देखना तो वो लड़की कितनी खुबसूरत है देखा मौरिश्यस की लड़किया होती ही बहुत खुबसूरत है येकिन ये तो पूरी इंडियन लग रही है बिल्कुल ठीक मैं मौरिशन सिटिजन तो हूँ लेकिन हाफ मौरिशन और हाफ अच्छा वो कैसे मेरी मौरिशन है और पापा इंडियन अच्छा क्या नाम है तुम्हारा जी आ ब्रुटैनिया ब्रुटैनिया मगर यह तो यह तो बिस्कित का नाम है नहीं यह मेरी पापा का नाम है इंडिया में बहुत बड़ी फैमिली है उनकी ब्रुटैनिया फैमिली तुम्हेरे डैडी क्या करते हैं मेरे पापा एक बहुत अच्छे तेराख थे अग्रेट स्विम्मा थे मतलब जी उनकी डैथ हो गई मतलब संदर में एक बहुत बाद उफान आया था और एक कश्छती जिसमें बहुत सारे लोग थे वो डूप गई मेरे पापा ने उन सारे लोगों को डूपने से बचा लिया लेकिन लेकिन खुद को ना बजा सके लिकिन तुम्हेरे पापा बहुत ही बहदर और नेक इंसान थे तुम्हें उन पर नाज होना चाहिए जी हां मुझे अपने पापा पर भी नाज है और मामा पर भी जब पापा की डैथ हुई तुम्हें मामा के पेट में थी मेरी परवरिश में मेरी मामा ने अपनी सारी खुशिया कुर्बान कर दी दूसरी शादी भी नहीं दूसरे लोगों के लिए भी उनके दिल में उतना ही प्यार है, उन्होंने हमेशा सी समाथ सेवा की है, दूसरे लोगों के दुख को अपना दुख समझा है, जब कोई बिमार होता है, तो उन्हें लगता है जैसे उनका कोई अपना बिमार है, तेन रात उसकी सेवा में लगी कभी अनाथाश्रों में जाके सेवा करती हैं तो कभी धार में कामों में अपना वक्त बिताती हैं और कभी विद्वाओं की संस्था में जाकर किस तरहा उन औरतों के मन का बोज हलका करती है एंड माइंड़ लोगों की सेवा करना और अपनी बेटी से प्यार करना यही उनका खर्म है, my mother is a great mother. She is really a great mother. Jiya, क्या तुम हमें अपनी ममा से मिलवा सकती हो? Of course, she is my great mother. ये मदर है? हेलो, मिस्स कुमार हूँ, मेरे पती बिल्डिंग कॉंट्राक्टर है, उन्हें ने या मौरिशिस में एक हॉस्पिटल बनवाय था, उसी के फंक्शन के लिए हम सभी यहाँ आए हैं, मिस्स मदू अमर खन्ना, हेलो, मिस्स सपना सुनील मलिक, है, मिस्स बिटानिया, आपकी ब कारे में जो कुछ भी बताया है, हमारे ख्याल से, इस साल का Great Mother Award, मिस्स चौधरी की बजाए, आप ही को मिलना चाहिए, जी, मुझे, Excuse me, Sir, Good afternoon, Sir, Good afternoon, Sir, Good afternoon, Sir, मैं आप तीनों को ही लेने आ रहा था, हम तीनों को, Yes, क्यों, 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 आज चार बजी की कमीटी मीटिंग के लिए, Sir, चार बजी, ओनों, Impossible, क्यों, सर, क्या हुआ, अरे, मेरी चार बजी की मीटिंग तो 19 साल पहले ही तेयोची की थी, और मेरी चार बजी वाली मीटिंग, बहुत emotional मीटिंग है, very emotional मीटिंग, और मेरी वाइज को दुबारा, ब्य की मीटिंग में चलते हैं, पाजी, लेस्ट किप मुविंग, अज का दिन एक बहुत महान दिन है, एक great day, क्योंकि आज वो तमाम हिंदुस्तानी हमारे बीच मौजूद हैं, जिनोंने मरेशिस आकर हम मरेशिस के लिए एक शांदर हास्पिटल बनाया था, मैं शुक्र प्षपिट्स का और कांट्रक्टर का जिनोंने अपनों से दूर रहकर, अपने घर से दूर रहकर। सुनी वो अशा विटानिया है, जानते हों? अफ्कॉर्स तुम कैसे जानते हों? तुमने जान लिया, समझूए मैने भी जान लिया सब की दौएं भी हमेशा उन हिंदुस्तानियों और मजदूर भाईयों के साथ रहेंगी जिन्हों ने यह हास्पिल बनाया मैं उन तमाम डॉक्टर्स नर्सिस और सारे स्टाफ के लोगों का सुप्र जिज़ार हूं जो इस हॉस्पिटल में सची भाव 900 मरीजों की सेवा करते मैं कुछ खास नाम लेना चाहता हूं मिस्टर आमर घंणा मिस्टर सुनील मालेक कौन कहता है कि मैं बाप नहीं बन सकता कड़ पड़त इसी मैं तुमने कुछ कहा हां बहुत खुबसूरत लग रही हो ब्यूटी पालर गई थी ना कितनी खुबसूरत लग रही है कौन बहुत खुबसूरत लग रही है तुम आज ब्यूटी पालर गई थी ना इसलिए तुम अब भी ब्यूटी पालर गई थी ना बहुत ब्यूटी फुल लग रही हो लेडिज एंड जेंटलमेंट अब आपके एंटर्टेन्मेंट के लिए पेश करते हैं हिंदुस्तान के मशूर सिंगर अलताफ लाजा और उनका ग्रुप पीरी तो घर की रानी है बीरी से वन्ष चलाते है सौतन को जो अपनाते हैं खुद आग वो घर में लगाते हैं सौतन तो जहर है जीवन का ये अच्छे लोग सिखाते हैं पीरी तो घर की रानी है बीरी से वन्ष चलाते हैं सौतन को जो अपनाते हैं खुद आग वो घर में लगाते हैं सौतन तो जहर है जीवन का ये अच्छे लोग सिखाते हैं हुआ का ये अच्छे लोग सिखाते हैं वो जिससे दुनिया सौतन कहती है वो दो नंबर का रिष्टा है इसे काले धन की तरह सब की नजरों से छिपाया जाता है बीवी न पकड ले है रिष्टा ये तोच के दिल खबराता है सोतन को भी मालूम नहीं साजन कहां आते जाते हैं बीवी तो घर की रानी है बीवी से वन्ष चलाते हैं सोतन को जो अपनाते हैं खुद आग वो घर में लगाते हैं सोतन तो जहर है जीवन का ये अच्छे लोग सिखाते हैं कि अच्छे अच्छे नहीं हर रोज नए सपनों की तरह बदले है चाहत साजन की बीवी से प्यार निभाते हैं मरते हैं अदा पे सौतन की पर सौतन को भी खबर कहां पर सौतन को भी खबर कहां मिल पाती है इनके मन की कुछ मर्ग बड़े ही चालू है जो तर बाजाल बिछाते हैं बीवी तो घर की रानी है बीवी से वन्ष चलाते हैं सौतन को जो अपनाते हैं खुद आग वो घर में लगाते हैं सौतन तो जहर है जीवन का ये अच्छे लोग सिखाते हैं जीवन का ये अच्छे लोग विखाते हैं सोतन के चक्कर को साजन चाहे लाख छिपाए हजारों से लेकिन ये पकड़े जाते हैं बीवी की तेज निगाहों से बीवी की पूछ ताच का ढ़ंग बीवी की पूछ ताच का ढ़ंग कुछ कम नहीं थाने दारों से बीवी तो पुलिस से बढ़ कर है ये पुलिस के लोग बताते हैं बीवी तो घर की रानी है बीवी से वन्ष चलाते हैं कौदन को जो अपनाते हैं खुद आग वो घर में लगाते हैं कौदन तो जहर है जीवन का ये अच्छे लोग बिखाते हैं कौदन कौद बीवेहिं कौद OW अच्छा तो यह बुचता हुआ चराग मिसेश ब्रिटानिया का बेटी है अरे सेड़ जया बिलकुछ इंदा मत कीजिए हम मिसेश ब्रिटानिया का ऐसा जनम कुड़ी निकालूगा कि साथ जनम तक इसकी बेटी राज से ब्याहा नहीं कर पाएगी समझ है और अब तो जनते ह है का सुन्दा बास अल्वेश ठीक कहता है और नॉन्वेश कभी नहीं खाता है मामा मैंने कुछ इंदिन से पापा के बार में पूछा मगर बोलो कहती है किसी मिस्टर ब्रिटानिया को नहीं जानते देखा कितनी जल्दी भूल जाते ही ये दुनिया वाले जिया बेटी मेरे पापा को जानता हो ओ bon jya तु फिर अपने पापा के बार में उन्से पूछहोगी तुम्हें भी जवढ़ हाख तुम्हें भापा की कुर्बानी को बूु चुके हैं जिया बेटरी इसी में है कि हम शीला आंटी को न भूले ने लेट मिस्स बिटेरिया, अमर खना येर, Mr. Bitteney का फ्रेंड, उननीज सल पहले मीले थे Oh, how could I forget? Very nice meeting you. Nice meeting you too. अगर ने गरती नी कर रहा हूं, तो ये Mr. Bitteney की? ये मेरे बेटी जिया है, जिया, Mr. Khanna. जिया, so beautiful, so charming. Hello Mr. Khanna. Hello, कितनी खुबसूरत हो तुम, क्योंकि तुम्कि तुम्हारी खुबसूरती में, तुम्हारी पापा की सूरत शामिल है. Thank you. जिया, क्या मैं आपके साथ डांस कर सकता हूं? मामा, चलिए. Thank you, come. मैडम, कुछ गड़बर हो गया तो. तो, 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 गड़बर तो 19 साल पहले हो चुकी थी, अब तो जो होगा, देखा जाएगा. Mr. Khanna, Mr. Khanna, Mr. Khanna, Mr. Khanna, आप डांस बहुत अच्छा करते हैं. Oh, really? You like it? Good. ये, नमबर बन है ना? सुल्फों वाला. मेरे पापा दिखने में कैसे थे? क्या वो हैंसम थे? अब फिल्मी हेरो तो नहीं थे, लेकिन बहुत अच्छे थे. मतलब हैंसम थे? Of course. तब यह तो तो में इतनी ब्यूटिफुल हो. और बाते ही करने में कैसे थे? बिल्कुल तुमारी तरह. मतलब आप मेरे पापा को बहुत अच्छी तरह से जानते थे? और यह भी चातता हूँ. अगर वो इस वक्त लिया होते, तो क्या करते हैं? अपनी बीटी को अपने गले लगा लेते हैं. और कभी अपने से दूर नहीं करते हैं. लेकिन अकसर ऐसा होता नहीं है मालू. जब भी कोई किसी की नजदीक देना चाता है, तक्तीर और हालात उन्हें दूर कर देते हैं. लेकिन फिर भी तुम्हारे पापा ग्रेड थे. थैंक्स. एक मौका इस हिंदुस्तानी को भी दिजी सरकार. वाय नाथ? थैंक्यू. थैंक्यू. ये. नंबर दू. Mrs. Brittania, बेटी होते जिया जैसी हो. बिल्कुल बाप पे. मेर मतलब है आप पे गई. थैंक्स पूर अप्लिमेंट. तलसुवत अस बजे मिलने हारा. ये. ये. क्या? क्या आप मेरे पापा मिस्टर बिटानी को जानते हैं? अफकॉर्स. प्लीज, मुझे उनके बारे में कुछ बताईए ना. पहले तुम बताओ, कि तुम उनके बारे में क्या-क्या जानती हो. स्यादा कुछ तो नहीं, मगर इतना जरूर जानती हूं, कि वो एक बहुत हैंसम आदमी थे. हैंसम? तुम्हारे डैडी की जितनी भी तारीफ करूँ, वो कम होगी. वो बहुती ग्रेट आदमी थे. सुना है कि वो बहुती जोशीले और बहुत बहादूर इलसान थे. अफकॉर्स. अफकॉर्स. जिया, तुम्हारे साथ आज डांस करके मुझे ऐसा लग रहा है, जैसे कि मैं अपनी बेटी के साथ डांस कर रहा हूं. क्या आपको अपनी बच्चों के साथ डांस करने में बहुत मजा आता है? इतना मजा तो पहले कभी नहीं आया. जितना आज आ रहा है. क्यूंके मेरे दो बेटी हैं और तुम बेटी. गुदी इंडिंग. गुदी इंडिंग. मैं कल सुबा दस बज़े तुमसे मिलने आ रहा हूं. दस बज़े? कल सुबे? कहो तो रात का या चाहूं. नो. ओ, येस. सुबा दस बज़े ठीक है? हाँ, ठीक है. ओके भाई. अब क्या होगा? ये भी दस बज़े. कुमार साब, क्या आप भी डांस करते रहेंगे या हम भी? शुक्से, शुक्से. थेंक्यू. हलो. हलो. आइम सुनिल मलिक. आइम जिया. क्या आप ही मेरे पापा को जानते हैं? अफ्कोर्स. Oh, Mrs. Britannia. Mrs. Britannia, your daughter is very beautiful. What a wonderful child. Oh, that's so sweet. Thank you so much. कल सुबद दस बज़े में तो में घर पे मिल ले आ रहा हूँ. Oh, no. Oh, yes. मेरे मामी कहती है कि मेरे पापा और उनकी जोड़ी बहुत बीटिफुल थी. Naturally. तभी तो उनकी बेटी इतनी खुबसूरत है. Thank you. ये, number three. बहुत हैंसम है. वो तो है. आप तीनों के साथ डांस करके मुझे ऐसा लगा? जैसे मेरा आप लोगों से कोई बहुत पुराना रिष्टा है. जीया, कुछ रिष्टे ऐसे होते हैं. जो अंजाने में बनते हैं. और चुपके से निभाए जाते हैं. जड़ाँ. मामा! क्या हुआ? तीन इन्यंस बाबा को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं. मुझे उनसे मिलकर बहुत बहुत खुशी हुई. मैंने मिस्टर सुनील मलिक से कहा, कि मुझे आप तीनों से मिलकर ऐसा लगत जैसे मेरा आपसे कोई बहुत पुराना रिष्टा हो. तो जानते हैं उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि कुछ रिष्टे अंजाने में बनते हैं और चुपके से निभाए जाते हैं. तो चले, जानते हैं जानते हैं. एक्स्क्यूज में लेडिज जेंटलमें, मिस्स बृतानिया, मिस्स कुमार एक बहुत जुरी अनॉंसमेंट करना चाहती है. पापा, ममी क्या गाना गाएगी? अरे तेरी मां गा भी शकती है और नचा भी शकती है. आपको कितने बार नचाया है? खामुश! गुडीवनिंग लेडिज एंट जेंटलमें, ओनरबल मेयर अफ कौत्रबॉन ने हमें ग्रेट मदर एवार्ट कमिटी का मेंबर चुना. आज ब्यूटी पार्लर में हमारी मुलाकात एक ऐसी ग्रेट औरत से हुई, किस तरह इस ओरत ने अपनी बेटी को जनम दिया, उसे पाला, किस तरह वो हालात से लड़ी, और सबसे इंपॉर्टन बात ये है, कि उसने आज तक किसी भी गयर मर्ग की परचाई भी अपने पे पढ़ने नहीं दी. आज जब कौत्रबॉन के लोगों से इनकी शराफत के किस्से सुनाई देते हैं, तब एक औरत होने के नाते, मुझे इन पर नास होता है. और इस ग्रेट, ग्रेट लेडी का नाम है, मिसस आशा ब्रिटानिया. Give her a big hand! हर साल, ये ग्रेट मदर का एवाट मिसस चौधरी को मिलता रहा है. लेकिन इस बार मैं मिसस चौधरी से रिक्वेस्ट करूंगी, कि वो खुद अपने हाथों से ये एवाट मिसस आशा ब्रिटानिया को दे. मिसस ब्रिटानिया, अगर ये एवाट आपको दिया जाए, तो क्या आप इसे मन्जूर करेंगी? मामा, say yes, take it. जी हाँ, मुझे मन्जूर है. येस. जिया, जिया, जल्दीकार. ओफ़ो, ये वाट है क्यों नहीं? मिसस ब्रिटानिया, अगर आपको उन टीनों हिंदुस्टानियों के आने से इतनी टेंशन है, तो मेरे पास एक आइडिया. आइडिया? क्या? मैं उन टीनों को अपनी गारी से उड़ा देता हूँ. बजया यहाँने के सीधे हॉस्पिटल पहुंच आएगे न. जॉनी हाँ, यहाँ मेरी जान पे बनी है और आपको मजाग सुज रहा है. जिया, आपको आवाज दीजे. जिया, आइडिया था. जिया, आरे मामा, ओ गाड. या, टेल मी, वस्ट प्रॉब्लम? नो प्रॉब्लम बेबी, यह लो शॉपिंग लिस्ट. मामा, इतनी जोटी लिस्ट. यह लो पैसे, जल्द से जाना और आराम से शॉपिंग करके लाना, ओके? जल्द, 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 जल् सुबह सुबह इतने बंदसावर के कहा जा रहे हैं है कट्रिंद सोला साल के बंद के कहा जा रहे हैं कुब इन नुटक या कर दो कर दो कर दो सबस्क अर्ष अर्ष॑ अव्छ आए इस्ट कूनो करें इस स agreement यह यह घर है या महल मेरे दस हजार रुपाई महिने में इतना सब कुछ यह तुमने कैसे कर लिया इंशुरंस है इंशुरंस है वो टैक्सी से मेरा एक्सिदेंट हो गया है तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी न लगी न यह तुमने मुझे इतना गहर समझा के लेटर से या फोन पर मुझे कभी कुछ बताया नहीं अवह आमर डालिंग मैं तुम पर खर्च का और बोजनी डालना चाहती थी पहले तुमने मेरे लिए बहुत कुछ किया है ना ओडालिंग सुश्वीट सुश्वीट कम कम सेट सेट डालिंग मैंने तुमारे जो भी किया वह कुछ भी नहीं किया अउ यह बेबी मेरी सारी दॉल्ड एक तरफ तुमाया प्यार और मेरी बेटी एक तरफ कि यूनों जालिंग मेरी पत्नी से मेरी कोई अलाद नहीं है और वह सबस्तिय मुझ में कमी है तुम भी बताओ कमी उसमें है मुझ में और नौ यू आ मैं माचो ही मैं येस पर एक बात बताओ जालिंग वो तुम्हारे खुबसुरत बाल कहांचे लगे बालों की बात थोड़ कर सकते हो कहेकर तो देखो अमर तुम कहो हो ना टुम तो फोरन यहां से चलिजाओ क्यों तो मुझे पता निथा कि दर्द इतना बर जाएगा कहूं से दर्द्यूंत दर्द्युन्त ने वह जो तो तुम से मिलकर दुबारा शुरू हुआ है क्या बताओ इसवक्त मेरे दिल पर ग्याब बीद रही है मर्या तुम ही उनको बताओ ना कि इनकी जुदाइए में मेरे दिल को क्या हाल होता था बहुत बुरा हाल होता था साब इससे पहले कि दर्द आंसु बनकर मेरी आंखों से चल जाए प्लीज यहां से चले जाओ चले जाओ लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि इसा कुछ भी कहना बस रुकने की बात मत करना नहीं यह चाहता हो कि मैं तुम्हें टिकेट भेजता हूं तुम कुछ दिनों के लिए जिया को ल करेंगे और तुम जिया को बता देना कि मैं उसकी डैडी का दोस्त हूं अच्छा मैं जिया से बात कर लूँगा लाला इसी आदा पे तो मरता हूं डालिंग लॉव यू लॉव यू लॉव यू आ अंगा है रोकिन है तुम यहां मैंने चाहते कि वह तुम्हें देखले तुम हाँ एक्सेडाने में जाते होूँ एक पर अंदर वह टेंचन है क्यों एंदर वokes आले हैं वह фильм क् innocent आए हैं एक्लेंट हां वो ट्रेन ने मुझे उड़ा दिया था ना oh no yes लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक हूं सुने ना डाले तुम पांचे मिनट के लिए जरा घूम के आजाना ना वह अतना बहुत गरबर हो जाएगी प्लीज स्वीटार्ट यो अंडिस्टेंड नो प्लीज गुट आडिया गुट आडिया अल ग्लीर इंश्वी शुले गाए गया गया एक ही था एक आया है एक आने वाला है दो है यहां दो है चलो नो डालिंग जाली काश काश में पल दो पल तुम्हार से तो और गुजार सकता क्यों मेरे जुदाय की जखम उपन नमाग चड़क रहे हूं जाओ जाओ ना मैं तो तुम्हें बारादार मेना भिषता था इतना शांदार मकान कैसे खरीद ले डालिंग इंशुरंस से इंशुरंस से मेरे एक्सिडेंट हो गया था ना अरे कहां चुट लगी अंदर हो नहीं लेकिन आप में बिल्कुल ठेक हो फिकर की बात नहीं यह कौन है? माइ मेड मरिया क्या हम दोनों अकेले में थोड़ी देरें? मारिया यह फोल मेरे बेडरूमे रख देना यह मादम मुझे तुमसे एक बहुत जरूरी बात करनी है हाँ हाँ जरूर बोलू ना मामा मिया आशा तुम अब भी कयामत लगती हो ओ सुनी तुम कुछ जरूरी बात करने वाले थे ना ऐसा है कि करा जब तुम्हें देखा ना तो देखता ही रह गया फैसला कर लिया कि तुम और जिया इंडिया आ जाओ जिया को अच्छे कॉलेज में दाखिल करवा देंगे तुम्हारे लिए मकान और गाड़ी ले दूँगा हफते में दो तीन बर मिलना आय करूँगा और कभी-कभी तो सैटेर नाइट को भी अच्छा कैसे लगा में रॉपलैर हां क्या हुआ क्षिए वा चवा अच्वा अनीस साल तक अपने जज़बादों को सिने में दिवा कर अखा हम असे बताशनी होता हूँ अच्वा अच्वा कोई क्या हुआ थक गया नहीं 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 नाकुन के निशान पर जाएंगे बीबी को समझाना मुश्किल पर जाएगा बहुत लड़ाक हुए अच्छा तुम दिवानी हो गया हुँ उननी साल के दूरी करनी मुझका पूरी नहीं छोड़ूगी यह कंसला गर्ट आचा पिछली दर्वाजे से बैक चौर जल्दी, जल्दी क्या हो? कमाल है, वही एंशूरस वारा पिछले जरुवाज़ से आ गया वहां से चलते हैं एक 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 क्या होँआ? पपी? सी, I told you, I want you हरे, ये तो पोछ लो, ये तो बीवी मारेगी ना ओकी, बाउची, बाउची हाला, मिस्स बिठानिया मिस्स कुमार क्या खूबसूरत खर है आपका क्या मैं अंदर आ सकती हूँ वेल, मिस्स बिठानिया हम इंडियन वाइव्स ने एक मीटिंग रखी है और हम सब चाहती है कि ग्रेट मदर का मानपत्र आपको ही मिले मुझे? हाँ, वैसे कुछ औरते हैं जिनकी राय मिस्स चौधरी के हक में है हाँ, वैसे मिस्स चौधरी को दे दीजी ना मुझे कोई उतराज नहीं, I don't mind at all कैसी बाते कर रही हैं? क्या मैं नहीं जानती कि आपने कितनी मुसीबते चेली हैं? यह तो आपका हक है, मिस्स बिठानिया and you just don't worry, हम सभी की राय आपके हक में है वैसे मैं आपको इस मीटिंग में इन्वाइट करने के लिए आई कि आप आना जरूर हाँ, जरूर आउंगी, क्यों नहीं आउंगी? आप मुझे इतनी बड़ी इज़त दे रही है, मुझे मान पत्र दे रही है मैं क्यों नहीं आउंगी? अच्छा, बागी बात हैं हम लोग मीटिंग में कर लेंगे मैं इसकोर, क्या हुआ आपके तब यह ठीक नहीं है क्या? मागरे, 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 इस सरसे बहुत दे दे में क्यों करूँ? मस मुझे तुमोड़ी से आराम की जरुवत है अच्छा, ओके, तब मैं चलू? आ, जाएए ना, जाएए ना, प्लीज आ, माँ जाएए, माँ जाएए, माँ जाएए, एक मिरिटा, जाएए ना कमाले मिस्स कुमार, मुझसे एक बहुत बड़े गलती होनी वाली थी, अच्छा होँआ हम लोग बच गए, बाल-बाल बच गए लेकिन हुआ क्या? वो क्या है कि हमारे मौरिशिस में एक रिवाज है, जो महमान बिन बुलाए आए, उसे हम पिछले दरवाजे से बिदा करते हैं अच्छा, मगर ऐसा क्यों? वो इसलिए कि बिना बुलाए महमान जिस दरवाजे से आए अगर हम वापस उसे दरवाजे से बिदा करें तो बहुत बैड लग होता है अफशकन होता है मुझे मालूम है आपको बुरा जरू लगेगा लेकिन आप वापस इसी दरवाजे से गए ना तो यानि कि बहुत ही पहले तुम मुझे अंदर ही नहीं लिया और अब अंदर इसे घसीट रही है जैसे कि मैं बाहर खाड़ा रहा तो कोई चोरी कर लेगा ओ कुमार डालिक मैं तुम्हें क्या बता हूँ कि इंशुरूंस वाले ने मुझे कितना परुशान कर रखा था करनाच जब मैंने तुम्हें देखा तुम बिलकुई चौजगी का चांद लग रही थी ओ यू नोटी बॉइ कब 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 मेरे पास एक बहुत अच्छा प्लान है कैसा प्लान बटो पहले इन कागजाद पर दस्तकत कर दो यह क्या है मैंने अपनी एक कंपनी के सारे शेर तुम्हारे नाम कर दी है अगर मुझे कुछ हो गया तो जिंदगी भर तुम्हें और जीया को पत्लीफ नहीं होगी बच्चे उचेट गूद रहे होगे और मैं मेरे पास तुम्हारे लिए सिर्फ टाइम ही टाइम है टाइम ही टाइम बनो डालिफ क्या राधा है बड़ा नेक राधा है तुम्हें फॉरन अपनी वाइफ को तलाग देना होगा और फॉरन मुझसे शादी करनी ने ने यह तो बहुत ही डेंजरिस इनादा है ऐसा खाब कभी मत देख रहा है यह नहीं देखो देखो नो डालिंग ऐसा करते हैं हम दोनों मिलकर ना मेरा यह खाब तुम्हारी वाइफ को बता देते हैं प्लीज ऐसा ना करना अगर तुम्हारी बगार एक पल भी ने रह सकती आप चाहिए खाम बोलो ना डार्लिंग वर्न मैं शोर बचा दोगी अगर तुम्हारी बगर एक पल भी ने रह सकती तलाग दो शादी करो तलाग दो शादी करो तलाग दो पूरी भागल हो जाओंगी अगर एक पल के लिए भी तुम्हार और रोके तो लुओ मन फिरा आफ्से न की दो भी तुम्हार है एक आफ डंत अगाल ने तो आए पार क्वित चंब्रीयर mixed आरा चाहिए तू भी तो मिलकर आते काल बता रहा है क्या मतलब स्थी कर निशान लगई है अरे बापरे और क्या क्या हुआ ये तो बता अरे क्या बताओ यार 19 साल के जुदाई की तडप मेरी गल्फरेंड के रोम रोम से छलक रही थी बिश्ली की तरह टूट पड़ी मुझ पर बुरा हाल कर दिया वो अपने नाखुनों से मेरे घालों पर प्रेम गीत लिखना चाहत इंदी क्या बाद कर रहा है अरे जानते हो अगर वो ऐसा कर देती ना तो मेरी बीवी को इस गीत का मतलब 19 साल तक नहीं समझा पाता करेले की तरह चील डालती मेरे को गचा गच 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 बापरे बाप बच गई यार बच गई सच मुछ बाल बच गई क्यों तेरी गल्फर अजितर लुक्ते गच गच गई का। ओसर अगला है वच इसका अतले क्या है यौर उसके बच्चों का बाप हो क्याने लगी मेगाजी को तलाइक दो और मुझसे शाधी करो तलाइक पो तैलाइक दो रागत ऑर सादिक हरो तो देदेना तलाइक खिरirasर है तुब्ह सभी पै तुमने आज शर्म के मारे हमारा सर नीचा कर दिया सॉरी मामा ऐसा क्या कर दिया मैंने राज तुम्हें जिया की तरफ बढ़ते हुए कदमों को रोकना पड़ेगा मगर क्यों वह हमारे क्लास की नहीं है ओ मामी जीआ मेरे बीच एक क्लास कासे आ गया जीया का वो स्टैंडर नहीं है जो हमारी बहु का होना चाहिए हमारे क्लास के सामने उसकी कोई क्लास नहीं जास ओ माई गुड्द ये तो मैंने कभी सोचा एह नहीं सोने के जेवर में हीरा जड़ा जाता है रास्ते का पथर नहीं मामा अपशा ठीक कह रही है क्यों नानी बेटे अपने बच्चों के लिए बड़े बुज़ुग जो भी फैसला करते हैं वो कभी खलत नहीं होता मतलब जिया से रिष्टा कट सिर्फ इतना ही नहीं उसे तुम इस घर में बुलाओ और हम सब के सामने उसकी बेज़दी करो ताकि वो हमारी बहु बनने के ख्वाब देखना छोड़ दे योर राइट मामा हम तीनों के बीज उसकी बेज़दी करने में मज़ा नहीं आएगा दस-बीज दोस्तों को बुलाओ निशा को भी बुलाओ फिर मैं सब के सामने उसको समझा दूँगा उसका क्लास क्या है राजबाबा आफटर आल आपके क्लास के सामने जिया का तो कोई क्लास ही नहीं है ना जी वो आएगी भी तो बस में लटक की आएगी या फिर पैडल आई डोन अंडर्स्टाइन राजबाबा कि आप हवाईजाज में उलने वाले एक पैडल सवारी से कैसे रिस्ता जोड़ सकते हैं राजबाबा जिया का ख्याल अपने दिल से निकाल दीजिए और वो आए ना आए से धनराज अपनी बेटी के साथ आचुके हैं वो देखिया है राजबा जरा देखे तो इसके तो मुस्कुराहट भी उचे क्लास की है अरे हम तो कहता हूँ कि जिया को छोड़िये और इसके बारे में सोचिये इसकी तो सोच रहा हूँ है पैंटास्थिक पैंटास्थिक हमको मौनुम था मामा पूराना रिश्टा तोड़ूंगा फिर नया रिश्टा जोड़ूंगा आज आप राज-बाबा बुले हैं हाई खि्लास सुर में बिल्कुल हमारे सुर में जा रहे हैं, अरे डॉंट वरी, जिया को आने दीजिए, आने दीजिए उसको हाई राज, सॉरी राज, जरदेर हो गई जिस क्लास की आप हैं, उन्हें देर होई जाती है राज, तो क्या तुमने मुझे यहां, मेरा क्लास समझाने के लिए बुलाया है? नो, तुम्हारा क्लास तो लो है ही, इनका क्लास कितना ऊचा है, यही समझाने के लिए तुम्हें यहां बुलाया मामला आ गया क्लास का और तूх मार खाल गईओ क्लास से हम होची क्लास के लोग और तुमारा हमारी क्लास के मुकाबले में कोई क्लास नहीं ओके राज तुम्हें तुम्हारा क्लास मबौरक हो I'm going bye लेकिन शुदो और आज के बाद कभी मेरे पीछे मत आना कभी नहीं आऊंगी कि इस घर की तरफ कभी नहीं देखना कभी नहीं देखूंगी एक्सक्यूज मी येस जिसके लिए तुमने मुझे ठुकरा दिया क्या मैं जान सकती हूं कि वह लाकी गल कौन है ओ जानना चाहती हो येस सुन्दर्दास जी बता दूं अर्व पतलाई हैं इतना पूष्त कहें हैं हां सुर्दास थीक कहता है सुन्दास नहीं सुन्दर्दास सीक कहता है सुन्दरदास आलभेज सीखेता है और नौनवेज नहीं खाता है ठीक गुला है क्यों नानी बता दू मामा बता दू हाँ बतला दो सुन्दरदास जी जो में लिए सब कुछ है उसका नाम है जीया कि अ बाद कमेश्च यह क्या हो रहा है कि मेरी बेटी का क्या होगा कुछ नहीं होगा क्या मतलब अइसे होगा बाद में है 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 वह लो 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 एक है लो लो जोगत कर दोसे हैं जीया, I want to love you I want to kiss you, जीया I want to love you, I want to kiss you, जीया कैसा ये लड़का है, बाते ही करता है लायर है, लायर है, जुटी ही मरता है मैं हा कहूर ये ना कहेर, मैं क्या करूर बोलो जीया, I want to love you I want to kiss you, जीया रोज फ्लावर के जैसे तेरे मुलाएं गाल जुमलू तेरे गालों को क्या है तेरे ख्याल जुमिला है चांस कर ले रोमांस कुछ सोच ना आनारी जीया, I want to love you I want to kiss you, जीया Oh sweet heart, oh sweet heart, so sweet Oh sweet heart, oh sweet heart, so sweet बादल के आचल से देख रहा है मून मून पे चल के चल मनाए हम अपना हनी मून मैं भीचवान, तू भीचवान, चल चांद पीचले हम जीया, I want to love you I want to kiss you, जीया कैसा ये लड़का है, बाती ही करता है लॉयर है लायर है, जूती ही मरता है मैं हां कहूर ये ना कहेर मैं क्या करूर बोलो जीया, I want to love you, I want to kiss you, जीया I want to love you, I want to kiss you, जीया सेट जी, लीजे ना पीजे, अरे लीजे ना क्या सोचते हैं अरे सेट जी, कहे को टेंसल लेते हैं, ऐसी एक पपी लेने से कोई किसी का थोड़ी हो जाता है मुझे तो मेरी बेटी का फ्यूचर बहुत भी खराब नज़र आ रहा है Daddy, Mauritius में एक ताज महल बनवा दो और मुझे उसमें दफना दो और उसका नाम रख दो राज महल अरा बंडफोल, very बंडफोल, क्या फैंटास्टिक आइडिया दे है निसा बेवी ने, लोग इंडिया में जाहां की महपत देखने के लिए ताज महल जाते हैं अब मौरिसस में निसा और राज की महपत देखने के राज महल जाएंगे, क्या बोलते हैं अरे वही बेच के तो सूट खरीदा हूँ, सूट निकाल, अरे शूट के निस्चे कुछ नहीं है, क्या मतलब? अरे हम सच कहता हूँ, आप तो जनती है, सुन्दरदास आलवेज ठीक बोलता है, और नॉनवेज निकाता है मेरी बेटी की शादी के लिए मैं क्या करूँ, मेरी कुछ समझ मनी आता है अरे सर जी एक आइडिया है, बहुती अच्छा आइडिया है, आप किसी बिटानिया को जनते हैं, नहीं तो हम भी नहीं जनता हूँ क्या मतलब, कोई भी नहीं जनते हैं, यह मिसेज बिटानिया कैसे हो गई, इनका साधी कहा हुआ, क्या वो बिटानिया तरक था जनते हैं, नहीं तो हम भी नहीं जनता हूँ अरे कोई नहीं है कि कब तूफान आया किसकी जान बचाई जनते हैं नहीं जनते हैं अरे शेड़ इस डिश्टोरी में बहुत भाँ लोचा है इस लोचे मेंसे हम ऐसे ऐसे कीड़े निकालूंगा कि मिसेज बिटानी चक्ट खांगे गिर जाएंगी अरे वाँ भही वाँ तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया अभी थोड़ा देर पहले आप हमरे कप्रे उस्तार रहे थे नहीं वो तो क्या है बेटी की शाधी के लिए अरे काई को टेंसे लेते हैं अरे हमारे रहते हैं टेंसे लेने कौनों जुरूत नहीं है अब तो जनते ह मैं स्पीक टो जिया प्लीज और मैं इसे क्या को हूँ कि आप कौन बोल रहे हैं जी राज राज जिया तुम्हारे लिए किसी राज को फोन है हालो राज मैं तुम्हारे घर में घुचके तुम्हारी मम्मी के सामने मैं तुम्हारी पपी ले लूंगा जिया ये राज कौन ह इस राज को तुम कब से जानती हो केजी क्लास से केजी क्लास से और अमें पता ही नहीं इस राज दियू लाइक हिम नो मामा आ दो लाइक हिम आ लूब हीम आ जानि भाई मरिया सभ लोगोंने हमारी जिया इतनी बड़ी हो गए यह किसी से प्यार करनी लगी है अले कल तक तक दे चोटी सी ननी सी प्यारी सी गुरिया जैसी थी बेपी बेबी यह राज यह किस फैमली का है मिस्स चॉजरी का ग्रांशन है ममा लगता है। लगता है मेरी समझ में यह नहीं आता कि मिसिस चौधरी इंसान है या आटम बॉम चो आप इतना डर रहें अरे वो एक खामोश आटम बॉम है अगर उन्हें छेडा तो बम फट भी सकता है क्यों जानी भाई फट सकता है बिलकुल फट सकता है ऐसा कुछ नहीं होगा मामा ऐसा ही होगा जिया मैं तो कहती हूँ तुम राज को भूल जाओ बेटा तुम ब्रिटानिया फैमिली की गलौती बेटी हो तुम्हारे पापा की शेहिद होने के बाद उनकी फैमिली आज तक हमें इंडिया से पैसे बेश कर हमारी परवरिश कर रही है आखर उनका भी तो कोई नहीं हो सकता ना नहीं हो सकता है आज में आपकी हाण ले करी रहूंगे आज ही येस मामा आज ही और अभी नामोंकिन अब अगर तुमने मुझे मजबूर किया तो समझ लो मेरी तुम्हरी कटी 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 मामा मामा कि अ मदर, मदर, घियार मदर, मदर, घियार मदर, जब जब देखो तुछे जब जब देखो तुझे आए भगवान नजर मदर मदर दियर मदर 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 दियर मदर जब जब देखो तुझे जब जब देखो तुझे आए भगवान नजर मदर मदर दियर मदर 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 दियर मदर बच्चे मां से रूठ बिचाए मां बच्चों से रूठे ना सारे रिष्टे जूठ बिचाए परी रिष्टे देना ये बंधन है, ऐसा बंधन जीवन हार को छूठे रा मदर मदर, बियर मदर भीयर मदर मदर मदर, मदर मदर मदर, बियर मदर तेरी आँखों में रहते हैं गंगा जमना के थारे क्यों जाओं मैं मंदिर मशिद क्यों जाओं मैं तुर खारे पिश्वर अल्ला और गुरु नालत तुछ में छुपे हैं ये सारे मदर मदर दियर मदर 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 दियर मदर सिंग लिड़ जिंग लिड़ा मा बच्चों की नजरों में भगवान है पर मत भूलो वो भी इनसान है उसकी भी होती है कुछ मजबूरियां उसकी भी होती है कुछ कमजूरियां No, no, don't say mother Oh mother, dear mother Mother, mother, great mother Mother, mother, mother Yeah, brother, yellow check इसे बैंच से कैश करवा लेना मैं आवार्ड्स कमेटी मीटिंग में जा रही हूं विश मे लख बेस्ट अव्लाग है थे बेटा वायो वाय Ladies and gentlemen The Great Mother Award 98 के लिए हमारे सामने दो कैंडिडेट्स के नाम आए है Mrs. Chaudhary and Mrs. Asha Britannia आप मेंसे जिनकी राय मिसस ब्रिटानिया के हक में है वो पहले अपने हाथ उठा कर अपना वोट दे दे अरे ये तो सारे के सारे मिसस ब्रिटानिया के हक में है तो हब सब की राय के मुताबिक इस साल का The Great Mother Award 98 Mrs. Asha Britannia को दिया जाएगा Ladies and gentlemen, Mrs. Britannia, please give her a big hand आपको The Great Mother Award 98 के लिए चुल लिया गया Excuse me, मुझे कुछ डॉलर्स एक्स्चेंज करके मौरिशन रुपीज चाहिए Of course madam, आपका पासपोर्ट Oh, Mrs. Kumar Sina Yeah आपके husband इलाहबाद के रने वाले है वो हमारे पुराने customer है उनका हर महीने Mrs. Britannia के नाम से चेक आता है नहीं, वो कोई और Mr. Sina होगे नहीं मैडम Mr. Kumar Sina, N. Kumar Constructions B75, Sangam Apartments, L.B. Road, इलाहबाद यह तो उन्हीं के office के address है वो हर महीने Mrs. Britannia को चेक भेशते है जी हाँ मैडम Mrs. Britannia के नाम 19 साल से हर महीने हिंदुस्तान से तीन चेक आते है Mr. Kumar Sina, Mr. Amar Khanna and Mr. Sunil Malik क्या मैं आपका यह रजिस्सर देख सकती हूँ, प्लीज? Of course, madam Thank you Hello Oh my god Mrs. Britannia? Mrs. Britannia को तो मैं गुली मार दूँ मी अश्रीमान कुमार Sina तुम्हरी तो खेर नहीं चिक बेशते है Excuse me, I am Jia Britannia Oh yes, of course मेरी ममी ने कहा था कि मैं उनका अकाउंट चेक कर लूँ Oh, this is right here Thank you Check फिशते हैं जाओ, तुम्हारे बाप को भून कर लाओ Yes, ममी Yes, ममी पापा पापा ममी बहुत गुस्से में है अरे तुम्हारी ममी को गुस्से के लाबा आता ही क्या है आता है न शराब पीना आता है यह क्या? तुम्हें शराब पी? हाँ, पी? शराब तो क्या? थोड़ी देर बाद जहर भी पीना पड़ेगा यह काम 15 साल पहले किया होता तो हमारा कुछ फाइदा भी होता है शराब सच सच बताओ हर महीने 19 साल तक मिसस ब्रिटानिया को चेक क्यो बेज़े तुमने हिंदुस्तान से बेवकूफों की तरह मत देखो मेरी तरफ जवाब दो मैंने चेक बेज़े ऐसा उट पटांग ख्याल तुम्हारे दिमाग में आया कैसे वहनुमें तुम्हारा सारा काला पीला बैंक अकाउंट पढखर आयू में समझे एसे रोमेंटिक मौसम में तुम्हें बैंक जाने के क्या जरौर थी जवाब ज़िए जवाब दो मिसस बिटालिया को चेक क्यों बेजे तुमने वो वो चक करके तुम्हारा उसके साथ बोलो मैं पूशती हूँ तुमने ये चेक क्यों बेजे डारिंग मैं मानता हूँ के मैं न्नी साल तक ये चेक भेजे लोकिन ये मेरा फर्स था फर्स कैसा फर्स हां मैं कैसे भूल सकता उसके ऐसा अग को आज अगर वो होता तो मैं भी नहोता मेरी तुम्हारी शादी भी नहोती उससे पहले ही मैं मर गया होता यह कैसी बाते कर रहे हो तुम सची सची मैं कैसे भूल सकता हूं मिस्टर ब्रिटानिया को उननी साल पहले उसने मुझे तुफानी समंदर में डूबने से बचाया था अगर वो ऐसा ना करता तो आज मैं तुम्हारे सामने मुस्कुराता हूँ ख़ड़ा ना होता मेरी सिंदगी मिस्टर ब्रिटानिया की दी हुई अमानत है लेकिन इससे पहले तो तुमने कभी किसी मिस्टर ब्रिटानिया का जिकरी नहीं किया क्या जिक्र करता बदनसीब था बैचारा मुझे बचाते बचाते खुट डूब कर मर गया उसकी शादी को सिर्फ एक साल हुआ था बैचारी मिस्स ब्रिटानिया भरी जवानी में विद्वा हो गई उसके पेट में मिस्टर ब्रिटानिया का बच्चा भी था बैचारी मिस्स ब्रिटानिया उसका इस दुनिया में कोई नहीं था दोस्ती के नाते इंसानियत के नाते अगर मैं उसकी मदद नहीं करता तो क्या करता श्रीमान कुमार तुम कितने मालो तुम्हारे विचार ही माले पारस से भी उचे है ये नो, हिमाले पहर से भी उचे है मैंने तुम्हे इतना नीचे देखा ची-ची-ची-ची-ची-ची आरे तुमने जो कुछ भी किया वो इंसानियत के नादे किया यो ग्रेट ह़स्बिन, यो सिंपली ग्रेट तुम इंसान नहीं, देवता हो, देवता तुम्हारी तरह मिसस ब्रिटानिया को बराबर चेक बेशते रहे हर महीने उननीस साल सुनील और अमर उन्होंने मुझे बताया नहीं कि मिस्टर ब्रिटानिया ने उन्हें भी तुफानी समुंदर में डूबने से बचाया था आस्बेर्ड, तुम पत्ती होकर अपने पत्नी से चुपा सकते हो तो क्या हो दोस्त होकर अपने दोस्ते नहीं चिपा सकते हैं? चुपा सकते हैं, जरूर चुपा सकते हैं और चुपाना ही चाहिए तुम दिनो मानो Great अच्छा, तुमें चलता हूं जा करो मेरे देउता Committee Meeting, Important Committee Meeting Committee Meeting, Important Committee Meeting Great तरल वाटरफेंट पर क्या हुआ? यहां बैठिये दोनों अपने असा गुष्ण नहीं है मतु, सपना, हम तीनों कितनी नसीब वाली है क्यों? ऐसा क्या हुआ? अरे आज जब मैं बैंक गई तब मुझे सारी सक्चाई का पता चला हमें तो अपने पतियों की पूजा करनी चाहिए एक दूसरे को बताये भी न, वो 19 साल तक मिसेस बिटानिया को पैसे भेशते रहे आज अगर तुम सुहागन हो और तुम्हारे पती जिन्दा है तो वो तब उनकी कोख में मिस्टा बिटानिया का बच्चा पल रहा था इसलिए हमारे पती अपनी जिन्दगी का एहसान चुकाने के लिए मिसेस बिटानिया को पैसे भेशते रहे हर महीने उननीस साल तो स्वीट मिसेस कुमर बात आप बिल्कुल ठीक कह रही है अरे अगर मैं ठीक कह रही हूं तो जाओ जाकर अपने अपने पतियों को बताओ कि अब तुम्हारी नजर में उनकी इज़त कितनी पढ़ गई है और हुख बुख भरी कहाणी के बारे में साभ पता है हमें उन्हें ये भी बताना चाहिए कि हम हिंद costing पतियों को अपने हिंद्थानी पतियों पर कितना नाज है? येस, यॉर रॉईत मिसेस कुमार हाँ आज मुझे पर इतना महरबान क्यों हो रही हो इसलिए कि तुम कितने ग्रेट हो तुम कितने सारा से पैसे भेज रहे हो मिसस ब्रिटानिया को यह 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 तुम को किसने पताया है मुझे सब पता चल गया है और रुपे बेजने वालों में कुमार और सुनील भी शामि कमिटी मीटिंग कमिटी मीटिंग जानते हो सुनील आज से मेरी नजरों में तुम्हारी एक अलगी तस्वीर बन गई है तुमने मिसस ब्रिटानिया और उनकी बीड़ी के लिए जो कुछ भी किया है ना वाज की दुनिया में कोई भी इंसान किसी भी इंसान के लिए नहीं क अरे तुम्हारी तो आर्ती अतार में तर नीमें की अर्य चत्तमें अमर कुमार की भी 2 क्या उन्होंने भी 19 साल तक किसी को चेक भीजिए थे हम मिसस ब्रिटाने को कहां चलती है कमिटे मीटिंग है match मरिया मरिया कमिंग मैडम कमिंग मरिया जिया बैंक से आ गई येस मैडम बैंक से तो आ गया लेकिन बहुत गुस्टा में घुस्टे में क्यों कहां है मेरी बच्चे जिया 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 बेटा तुम्हारे लिए खुशकबरी है तुम्हारी मामा को ग्रेट मदर का अवार्ड मिलने वाला है जिया ये तीनों इंडियन्स कौन है मामा क्या रिष्टा है आपका इनसे उननीस साल से हर महीने ये तीनों आपको चेक क्यों भेजते रहे माई फादर मिस्टर ब्रिटानिया अरे ऐसा आदमी कभी था ही नहीं और ना ही कोई ब्रिटानिया फैमली थी और ना ही मेरे पापा ने किसी हिंदुस्तानी के जान बचाई थी ये सिरफ आपने एक मनगलत कहा कहानी घड़ी थी मुझे जूटा दिलासा देने के लिए असली कहानी तो ये है कि मेरा एक बाप नहीं तीन बाप हैं ये तीन इंडियन्स मेरे बाप हैं और आप एक बिन बिहाई मदर और मैं मैं इन तीनों की नाजायज ओलाद हूं स्टाप इट तुम्हस से जादा बोल मैंने तो आपको एक नेक शरीफ और क्यारिक्टर वाली मा समझा था मगर मगर आपको तो कोई क्यारिक्टर ही नहीं है जीया आप जैसी गिरी हुए औरत को ग्रेट मदर का आवाड मिल रहा है ये हर मा की तौहीन है ग्रेट मदर का आवाड एक ग्रेट मदर को मिलता है एक आपके इस्थापडने थाबित कर दिया कि जो कुछ भी मैंने कहा वो सच था और एक सच आप भी सुन लीजिए आज के बाद ना तो मेरा आप से कोई तालुग है और ना इस घर से मिस्री ब्रिटानिया जीया को रोको मैडम जीया बेबी जीया बेबी अकर उस्से नो कुछ उन्टी सीधी हर्कत कर गई तो आपको जिन्दगी भर पश्टान अपड़ाएगा रोकिये फ्लीज थ्रोबेच पुलीस टेशन चक्रवर्थी स्पिकिंग मैं मिस्स ब्रिटानिया बोल रही हूँ अलो मिस्स ब्रिटानिया गुड आफटर नूर ऑफिसर एक लड़की मेरी गाड़ी चुरा कर भाग गई है उसे आफ और गिरफतार कर लिजे अरेस्टर प्लीज कैसी मा है आप अपनी बेटी को जेल में डालने का इंजदाम कर दिया जीया बेबी को प्यार से समझाने का था सब ठीक हो जाथा अरे उसके लिए एक राज जेल में रहना बहतर है बजा इसके कि वो मुसे हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाए मेरा दिल पत्थर का नहीं है मैं उसके माँ हूँ कल सवेरी में पुलिस्टेशन जाकर अपनी जिया को प्यार से समझा कर घर लियाओंगी हाँ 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 मेडम चाहे नहीं मरिया हलो गुद आफ्टरन मिस्स ब्रटानिया ट्राफिक इंस्पेक्टर रिशी स्पीकिंग आपके लड़की का छोट एस एक्सिडेंट हो गया अब उसको सर्श्यूसागर राम गुलाम हस्पिटल लेकर जा रहे हैं मैं अभी आ रही हूं जिया का एक्सिडेंट हो गया है जिया का एक्सिडेंट इसका मतलब है आश्या को मैं अब तक 21 लाग रुपए भीज चुका हूं मैं उल्लू का पठा एक कंपणी के सारे शेर जो उसके नाम कर दिये कुल मिलाके 31 लाग का भटका पढ़ा है मुझे और मेरा टोटल तो 27 लाग तक पहुंच गया है आश्या ने हम तीनों को इसका मतलब यह हुआ कि उसने हम तीनों को इंशिर्स वाला बना कर खुब बेफकु बनाया इतना रुपिया भीजने के बाद उस लड़की का बाप को ने यह पूछना तो हमारा हग बनता है इसमें पूछनी की क्या बात है जिया का बाप मैं हूँ राइट मदरी जानती है कि असली फादर कौन है उसने हम तीनों से पैसे लिए क्या कहते है उसे चीट किया है चीट किया चलो उसे ठीक करते हैं पाजी लट्स के मूइन तो नो तीनों एक साथ मिसेट ब्रिटानिय को बाहर बुलाओ हमको पाई पाई का इसाब लेना जाब लेना रहे हो मैंदम फिटल क्या है तो एक्सिडेंट हो गया एक्सिडेंट किसका जिया बीबी का किया रहे हो पाजी गरी मुट्मन आप लोग हास्पिटल नहीं जाना तो नहीं जाना आउस्पिटल नहीं जाना गर्मा हो जाएगा आया बापा आया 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 अलो अब तीनों एक साथ नेवर माइन मिसिस बिठानिया घर में है नहीं है वाव कितना खुबसूरत घर है ना अरे आज तो उनको मानपत्र मिलने वाला है ग्रेट मदर का यहीं बताने के लिए तो आई है हमनों यहाँ लेकिन माडम घर पर नहीं है देखो मारिया तुम उनसे कह देना के हमें पूरी कहने का पता चल चुका है आपको पूरा स्टोरी मा मालुम हो गया है। हाँ हमें सब कुछ मालुम हो गया हुआ है। अब इंडियन औरहा कितना ग्रेत है देखो मर्या, जो मिसिस बृतानिया के साथ हूआ वो都 सेब तो किसी पिन-औरहा ऊरत के साथ हो सकता है। नहें है हमारा मैडम कितना चल ठाता बहूत है। फिर तुम्हारा हस्मेंड लोग 19 यर्स चेक भेज़कर मैडम का मदद करता रहा हूँ वाट अ ब्यूटिफुल लव स्टोरी मारिया मिसेस बचानिया कहा है हॉस्पिटल में एक मदर तीन फादर एक डॉर्टर सब मिलने वारा है कम ओन लेट गो तो थे हॉस्पिटल चल जिया जिया मेरी बच्ची तुम ठेक तो हो ना अर्यू ओल्राइट काशके में मर जाती ओ जिया मेरी जिन्दगी पहले जखमों से भरी हुई है उन जखमों को और जोट ना पहुंचाओ वाइ नॉट तुम्हारी परच्चाई से मेरी जिन्दगी जल गई है मेरी सारी खुशियां जल गई है क्योंके मेरी जिन्दगी तुम्हारी बदनाम जिन्दगी से जुड़ी हुई है जिया मेरी जिन्दगी में जो अन्हुनी हुई है वो मेरी मजबूरी थी क्या मजबूरी में दुनिया की हर और ऐसी ही गल्थी करती है जो आपने की है एक मजबॉर और कोई भी गल्थी कर सकती है जीया क्या मुझ्बूरी में उरत स्वाइफ बन जाती है या फीर वक्त और हालाद से तिहार कर делатьा कि तुम्हारी जिंदगी में कभी कोई मजबूरी आई नहीं इसलिए तुम्हें पता ही नहीं कि मजबूरी क्या होती है मैं नहीं मानती कि दुनिया में इसी कोई मजबूरी है जो इंसान को इतना किरने पर मजबूर कर दे मजबूरी थी जिया जानना चाहती हो तो सुनो मेरे पापा यानि तुम्हारे नाने जी को कैंसर हो गया था अचानक धेर सारे रूपयों के जरोवत पड़ गए थी मैं अकीली लड़की जात हितने सारे रूपय कहां से लाती क्या कैंसर से थरत्व है तहो जो देती थोड़ी से वक्त में धेर सारे रुपे खटा करने के लिए मुझे वो कदम उठाना पड़ा जिसका पश्टावा मुझे जंदकी भर रहेगा मैंने पाप जरूर किया है जिया मगर उस पाप में भी एक पुन्य की भावना चुपी थी मेरे पापा को बचाने की भावना मगर ना मैं अपने पापा को बचा सकी और ना यह दाग मठ सका फैंटास्टिक गुट स्टोरी ममा कहानी बनाने में तो आप मास्टर है वाट तुम्हारा मतलब है कि यह कहानी है यह जूट है येस जिस तरह आपने मिस्टर बिटानिया के जूटी कहानी बनाकर 19 सालों तक इस श जाएज आउलाद हूँ आपने उन तीरों का अपना जिस नहीं बेचा बलके बदकिस्मति की चौकर पर मेरी तक्दीर बेच दी मेरा भ्यार बेच दिया आज शेहर वाले आपको ग्रेट मदर का अवाट देने वाले मगर आप उस अवाट के काबिल नहीं है यो डॉट डिजव इट लेकिन ग्रेट मदर साबित करने के लिए आप वहां भी कोई अच्छी सी कहानी कर देंगी जिससे सुनकर लोगों की आखों में आस्वा लेकिन यह सब देखने के लिए मैं जिंदा नहीं रहूँगी I will commit suicide मैं आत्मातिया कर लोगी नाय फ्लीस गो गो पलीस गो ठीक है आज जमागों कर लोगी saam Thingi aatmaatya मैं जाकर सब के सामने अपनी असन थे बता दूंगी कह दोंगी कि मैंने तीन आदमियों को चीट किया मैंने एक नहीं तीन तीन आदमियों के उसाथ नाजा इस तालोकाद जोड़े हैं मैं जवार की बिल्कुल लाइक नहीं हूँ आई विल गो देर और अनाउंस ते होल वर्ल कि मैं ग्रेट मदन नहीं एक ग्रेट हॉर हूँ है अशा अशा रुक जाओ रुकने के लिए इस वक्त मेरे पास टाइम नहीं है रुक जाओ अच्छा हमारे चेक कैश कराने का तुम्हारे पास टाइम था हम जानना चाहते हैं कि हम आपके हैं कौन अच्छा अगर यही सवाल में आप लोगों से पूछू तो क्या जवाब है आप लोगों के पास कि मैं आपकी हूं कौन और आप मेरे हैं कौन जिया का बाप मैंने 19 साल में तुम्हें 21 लाग और मैंने 31 लाग रुपे भेजने से आदमी बाप नहीं बन जाता मा बनकर मैंने कितनी तकलीफे उठाई है एक पती और बाप के साय की बगर एक बेटी और इसकी मा किस तरह जी रहे होंगे कभी सोचा आप लोगोंने तुम्हारी बच्ची को मैंने ही मा और बाप बनकर पाला है उससे सोसाइटी में सार उठाकर जीने लाइक बनाया है शी योव फ्लेश अन ब्लाड तुम्हारा अपना खूर मैंने तुम से तुम से या तुम से कभी पैसे नहीं मांगे वो तो तुम्हारी अपनी खुशी से मुझे पैसे भेज़े और आज आप लोग आए हो उन रुप्यों का हिसाब मांगने एक अच्छे बाप की तरह अगर आप लोग अच्छे बाप होते तो मुरिश्य जाकर अपनी बेटी को बाप का नाम देते उनने साल तक आप लोगों में से कोई आया है यहां और आज आये हो बाप का हक जताने है आशा हम भी यही जाणना चायते हैं हम तिनों मैं से जिया कर बाप कौन है वाच सब्सक्राइब मेरे तुम तिनों मेरी जिंदगी में तुफ़आन की तरह आया और आंधी कि तरह चले गें इसे बता सकती हूं कि तुम तीनों में सी जिया का बाप कौन है मैंने कैसे-कैसे खुद को जमानी की रूसوाईं से बचाया है यह मेरा दिल जानता है, मेरा भगवान जानता है मकर मैंने अपनी बेटी के नजरों में जो मेरी तस्वीर बनाई थी वो तुम लोग इने यहां आकर तोड़ दी मेरी बेटी की नजरों से मुझे गिरा दिया तुम लोग अपने आपको जिया कबाप समझते हो न तो जाओ बचा लो अपनी बेटी को क्योंकि वो इस हाल से को बटी किसी की भी हो सबसे पहले हमें उसे आत्मात्य करने से बचाना चुछेए चलो चलो मिस्स बिटानिया मिस्स बिडानिया ठेरो ठेर जाओ कैसे औरत हो हो तुम हम तीनों की जिंदगी से खेल गाई तुम झाल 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 जी यह तुमने कैसे सोच किया कि तुम आत्मा हत्या कर सकती हो क्यों आप लोगों को क्या इत्राज है क्योंकि तुम हमारी बेटी हो बाप दो आप एक होता है ती नहीं तो ठीक है आज मैं सारी दुण्य के सामने अलान कर दूँगा कि तुम मेरी बेटी हो अपनी बीवी से नहीं डरूँगा बिल्कुल मत डरूँगा कि तुम्हें कोई है इतराज है जी हाँ बिलकुल है क्योंकि जीया सिर्फ हमारी नहीं हम सब की बेती है हाँ और मिसस बुटानिया की कहानी सुनने के बार हमने यह फैसला किया है कि हम तीनों पत्निया अपने तीनों पतियों को माफ कर दें कि जीया वैटिए तुम्हें अपनी मां की इ razor करनी चाहिए जिया बीट्र लेकुण को कि तुम्हें अपनी मां का दर्द की तो उनके आंसों कॉंपरों शेगा उन्हों नैंहीं जीया उन्होंने तुम्हें सिर्फ ब्यार दिया है और यही वज़ा है कि आज हम सब यह महसूस कर रही है कि तुम बहुत नसीब वाली हो क्योंकि तुम्हारी एक नहीं चार माँ है और जिया अब बहुत जल तुम्हारी शादी हो जाएगी और हम सब फिर मौरिशे स्लोट कर आएंगे कि और हम सब मिलकर तुम्हारा कन्यादान करेंगे हुँ ऑु ऐगे ठीक आने में नहीं एंदि रिछिकष्किन से करेंगे नहीं मेरी शानी नहीं हो सकती यु कि नहीं जिया तुम्हारी मा की सारी कहानी जानने के बाद मेरी नजरों में उनकी इज्जत और भी बढ़ गई है राज तुम अगर तुमने उनकी शान के खिलाफ एक लॉष्पी बोला तो मैं तुमसे प्यार भी नहीं करूँगा और शादी भी नहीं करूँगा तो क्या, यह सब चाने के बाद भी, तुम मुझ से शादी करने के लिए तयार हो। हाँ, अगर तुम अपनी मा की इजबत करोगी, उनसे प्यार करोगी, तो मैं तुमसे पहले से भी जादा प्यार करूँगा, और सारे जमाने के सामने तुमसे शादी करूँगा जिया, तुमारी माँ फंक्शन में सब के सामने अपना गुना कुबूल करने गई है अगर उन्होंने ऐसा कर दिया, तो ये दुनिया वाले उनको कभी माफ नहीं करेंगे अब भी वक्त है, उठो, चलो अपनी माँ को बचा लो, वहना बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा हाँ जिया, चल्दी चलो, हम सब तुमारे साथ है जिया, तुम्हें एक पल की विदेरनी करनी चाहिए हाँ जिया, अगर वक्त हाँ से निकल गया, तो फिर लोड़के नहीं आएगा चलो जिया, जल्दी करो, चलो प्लीज, चलो, कॉमारे साथ है लेडिज जिया, इस ग्रेट मदर अवार्ड के लिए जो आप लोग ने मुझे चुना है उसके लिए मैं आप सब की बहुत-बहुत शुक्र गुजार हूँ लेकिन आज, आज मैं आप सब को अपनी जीवन के बारे में सब कुछ सच-सच बता देना चाहते हूँ क्योंकि ये मेरी और मेरी लाडली बेटी की तमन्ना है कभी-कभी एक जुट भी इंसान को तबाह कर सकता है और कभी एक सच भी लेकिन अगर आज मुझे तबाह हो नहीं है तो मैं सच बोलकर ही तबाह होना चाहूंगी और इस सच की गवा इस सारे मुरिशिस में सिर्फ एक इमान हसती है और वो है मिसिस चौदरी मामी अगर कोई ऐसा सच है तो बता दीजे सबको बर बात कर दीजे इसको और इसकी बेटी को हां बेटी सच तो बोलना ही पड़ेगा लेडिस जेंटलमन सच यह है कि मैं एक मतर मतर डियर मतर जब जब देखो तुझे आये मगवान नसर बच्चे मां से रूठ पिजाए मां बच्चों से रूठे सारे रिष्टे तूठ पिजाए पर ये रिष्टा तूठे ना ये बर्धन है ऐसा बर्धन जीवन भर जो छूटे ना मतर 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 Excuse me Mrs. Battaniya आप कुछ सज बताने वाली थी बीच में गाना आ गया अच्छा था आप तो गाना भी समवप्त हो गया है बोलिये न वो सच क्या है बोलिये Mrs. Battaniya आप चुप कहे हो गई अरे आप तो सच बताने आई थी बताईए न वो सच क्या है जिससे जिन्दगी आपकी तबाह हो सकती है बोलिये न अरे लोग भी तो जाने आप नहीं बोलेंगी ठीक है तो हम ही बोलता हूँ क्योंकि संदर्दास आलवेज ठीक बोलता है और नानवेज नहीं खाता है ड़के यह सारे मौरिसियन अच्छी तरह जनते हैं कि संदर्दास मौरिसस के गले कुचे में आलवेज गुमता रहता है लेकिन आस तक हम किसी बिटानिय को देखे भी नहीं और उसके बारे में सुने भी नहीं फिर आपका यह हस्बेन मिस्टर बिटानिया था कौन बोलिये आप तो अपनी बेटी की शादी मिसिस चौदरी के ग्रांसन के साथ कराने के चकर में है लेकिन पहले आप यह तो बताईए कि आपकी शादी कम हुई थी हैं और अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो यह लड़की कैसे पैदा हो गई और अगर पैदा हो भी गई है तो इसका बाप कौन है और बाप का अतापता नहीं है तो यह नाजाईज ओलाद है और किसी भी नाजायद अवलत से मिसेश चौधरी अपने ग्रेंट सन का रिलेशन नहीं जोड़ सती है तके हैं हम तो सिर्फ एक ही बात बोलूँगा जिस तरह सूरज के माथे पर आग होती है उसी तरह आशा की बेटी मौरिसस के माथे पर बदनामी का दाग है अरे माबाप का किया हुआ अवलाद के सामने नहीं आएगा तो किस के सामने आएगा सच कहा तमने सुन्दरदास थैंक्यू मिसेश चौधरी आप तो जनती हैं सुन्दरदास आलभेज ठीक कहता है और नालभेज नहीं खाता है यह औरत इंसानियत के नाम पर एक शर्म नग धबा है ऐसे औरतों को सरे आम पथर मार का हत कर देना चाहिए ठीक होते हैं गले में फंदा डाल कर शहर के लैंपों से लटका देना चाहिए बिल्कु ठीक बहुते हैं मिसेश चौधरी मगर सजा तो उसी को दी जाती है जिसके गुनेगार होने का कोई सबूत हो सुन्दरदास जितने इलजाम तुमने मिसेश ब्रिटानिया पे लगाए है उनका एग भी सबूत है तुम्हारे पास अरा मिसेश बिटानी से पूछें मिसेश चौधरी कि इनके पास क्या सबूत है कि जो कुछ हम बोला हो वो जूट है तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं इनसे पुछने से पहले मैं तुमसे पूछती हूँ सुन्दरडास सेट धंडाज की बेटी के साथ मेरे ग्रैंड संड का रिष्टा जोड कर तुम्हें कितनी दलाली मिलेगी दस हजार पचास हजार लाख दो लाख सेट जी कितना देंगे तेरा पेट भर दूंगा ठीक है ठीक है इस शहर में मिसेश प्रिट्यानी की इज़त अनमोल है तुम और सेट धंडाज अपने जिन्दगी बेच कर भी इनकी इज़त की कीमत नहीं चुपा सकते यह तो उल्टा मिसेश में एक भी आदमी ऐसा है जो मिसेश ब्रिटानिया को बचलन अमारा और चरित्रहिन साबित कर सके है सुन्दर दाज मैं तुम से पूछ रिया तुम्हें क्या हक है इसके बेदाग आचल पे किचल उचान लेका बिना सबूत की एक शरीफ और को सब के सामने इस तरह जरील करने का किसके तुम्हें हग दिया है अरसेट जी यह अपने के लिए पड़ गई है सुन्दर डास मैं जानती हूं मिसेश ब्रिटानिया के पास अपने बेगुनाही का सबूत है और वो सबूत मैं हूं मिसेश चोधरी कान खोल कर सुन्दो सुन्दर डास मैं और मेरे स्वर्ग वास्ति पती मिस्टर बिटानिया को अच्छी तरह से जानते थे वो एक अच्छे इंसान और एक इंडियन थे मैंने और मेरे पती ने इसके शादी में इसका कन्यादान किया मैं हूं इसकी श्रादी की गवाव और अब यह भी कान खोल कर सुन्दो सुन्दर डास जब मौरेश यहस की समुंदर में तुफान उठा था तो इसके पती ने अपनी जान देकर इन तीन इंडियन्स को बचाया था यह खड़े हैं तुम्हारे सामने एक सबूत की शकल में पिछो इन से यह सच है या नहीं हाँ यह बिल्कुक्त सच है सुन्दर डास जी अगर आपको मिस्टर ब्रिटानिया को देखना है तो हमारी आखों में जहाग के देखो उनकी सूरत साफ नजर आ जाएगी क्योंकि वो हमारा दोस्त था यार था मैं कात्रा बॉन के लोगों से पूछती हूं क्या इस औरत ने अपना जीवन इस इलाके के लोगों की सिवा में नहीं पिताया हाथ उठाकर इस बात का सबूत दीजिए देखो सुन्दर्दास यह वो हाथ हैं जो आशा की सच्चाई और महंता के गवा है और मैं खुद मिसेस ब्रिटानिया की कितनी इज़त करती हूं यह भी चान लो राज जिया को मेरे पास लेकर आए मैं आज मिसेस ब्रिटानिया को वचन देते हैं और आप लोगों के सामने अनौन्स करती हैं कि मैं अपने ग्रैंट सन की शादी जिया से करूं सुन्दर बास ने आशा पे जो जुटे इल्जाम लगा हैं उसकी सजा आप लोग खुद दीजिए हम कसम खाता हूं आज के बाद आल भेज जूट बोलूंगा और ओनली नांवेज काऊंगा यह सब आप की होजा से हुआ है लेकिन चिंता मत कीजिए उन दोनों का साधी होने दीजिए हम उनका तलाग करवाऊंगा और उसके बाद राज का साधी आपकी बेटिक साथ करवाऊंगा लेडिज एंग जंटिनमें मैं अब मिसेस ब्रिटानिया को प्रेट मदर का एवाब देती हूं आपने मेरे लिए इतना जूट भूला बेकी जिन जूट से किसी की इसत बचाए ऐसा जूट तो हजरों सच से भी महान होता है हरे अपने बच्चे बच्चे का है वो तो सामान के साथ ही एरपोर्ट चली गए सुनिया जी क्या हम जिया को अपने साथ हिंदुस्तान नहीं ले जा सकते जिया को तो सभी हिंदुस्तान ले जाना चाहते लेकिन हमारी आशा को कोईड़ी ले जाना चाहते लेकिन हमारी चलिए हिंदुस्तान में ट्राइं करेंगे अच्छे सुनीर हमारी एक बेटी तो होस्टल में रहती है क्या हम जिया को अपनी बेटी बनाकर अपनी साथ नहीं रख सकते हैं क्या जिया कि हमारे साथ रहने पर तुम्हें कोई अतराज नहीं होगा बिल्कुल नहीं लेकिन आश हां हम और उसकी शादी का जोड़ा मैं खुद अपने हाथों से बनाऊगी हम चला हुआ हुआ है कि यह हमारे साथ हिंदुस्तान नहीं जा सकती है है मतलब है मुझे मामी कहके बुलाने वाला इस चनम में कोई नहीं होगा ऐसा क्यों सोचती हो हम जब जिया की शादी में यह दोबार आएंगे उसका कन्यादान करेंगे तो तुम्हें ममी कहके कले लगाएगी और मुझे पापा कहकर उस दिन हम दोनों के जीवन सफल हो जाएगा कि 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 अधा कि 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 पर्देसी तु है पर्देसी आत है चल जाते हैं पर्देसी तु है पर्देसी आत है चल जाते हैं पुछिया दे थोड़ी सी खुशिया फेर से गम दे जाते हैं परदी सी तो है परदी सी आते हैं चल जाते हैं ये ना समझ ना हमको तुमारी याद ना आएगी जब देखेंगे तस्वीर तुमारी आखें भर आएगी कुछ रिष्टे ऐसे हैं जो चुप कैसे निभाए जाते हैं परदी सी तो है परदी सी आते हैं चल जाते हैं दिल करता है आज पुकारूं तुमको मैं अपना कहेंगे लोट के फिर आओगी जाओ तुम ये वादा करके क्या हमें तेरे सब आएगे देखे बचल हम जाते हैं परदी सी तो है परदी सी आते हैं चल जाते हैं मिलना बिछडना इस जीवन की रीत पुरानी है दिल देता है तुमको दुआएं आँखों में पानी है इन अश्कों में मत जाएं खुशियों में भी आते हैं परदी सी तो है परदी सी आते हैं चल जाते हैं पुछ यादे थोड़ी सी खुशियां धेर से घम दे जाते हैं परदी सी तो है परदी सी आते हैं चल जाते हैं है बन्हें जो है तो कर दो कर दो डो जो है तो बल्ड़ कर भी तो कर दो कर दो